बहुत सारे रिक्वेस्ट हैं, डॉक्टर साहब आजकल penile implant पे वीडियो ही नहीं बनाते, आप क्या हो गया? तो एक तो ये कहूँगा कि वीडियो पहले ही बहुत सारे हैं दोस्तों, तो आप उसी से ज़्यादातर चीज़ें सीख सकते हैं। हाँ, कुछ नए टॉपिक्स अगर उठते हैं या हम कोई नई प्रॉब्लम्स को देखते हैं क्लिनिक्स में, तब हम ज़रूर कोई एक नया वीडियो लेके आते हैं जिसमें उनका सॉल्यूशन पेशेंट्स को मिल सके। तो आज एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम को फिर से लेके आया हूँ कि ये जो पेनाइल implants हैं जो बेंड होते हैं या जो malleable implant जिनको हम बोलते हैं, ये बेसिकली किस तरह के हैं, इनका कंपैरिजन कहीं हो नहीं रहा है, तो कौन सा बेहतर है, किसको चुने। इस वीडियो में ये नहीं बताने वाला हूं मैं कि बेहतर कौन से वाला है, तो वो आप खुद डिसाइड कीजिएगा। बस मैं आपके सामने इन implants को रखूंगा और इनकी क्वालिटीज़ को हम डिस्कस करेंगे और फिर कुछ टेबल्स के ज़रिए हम देखेंगे कि आपस में इनका कंपैरिजन कैसे किया जा सकता है। तो दोस्तों सबसे पहले तो बात करते हैं कि इम्पलांट कितने तरह के होते हैं। तो आपको सबको पता है कि ये दो तरह के implants होते हैं ग्रॉसली, इन्फ्लेटेबल यानी कि जिनके अंदर पानी से चलने वाले इम्पलांट होते हैं, और मैलिएबल यानी कि जिनके अंदर कोई चीज़ नहीं होती पानी जैसी, ये सिर्फ सिलिकॉन के सॉलिड मटेरियल के होते हैं। इनको हम मोड़ सकते हैं पर ये सिकुड़ते नहीं है, यानी कि इसमें लिंग छोटा नहीं होता। एक बार इसको डाल दें तो लिंग के अंदर तनाव हमेशा आपको दिखेगा। तो दोस्तों ये जो malleable implant है उसमें सबसे कॉमन वैरायटी जो हम डालते हैं और ज़्यादातर जो india में सर्जरीज होती हैं वो कॉस्ट फैक्टर्स की वजह से ये इंडियन penile implant के नाम से जाने वाले इम्पलांट की होती हैं, है ना। तो जैसे कि हम इसके अंदर देख रहे हैं कि इसका एक पीछे का हिस्सा एक आगे का हिस्सा है, इसमें कुछ शीट्स हैं यानी कि इसके अंदर कई कोटिंग्स हैं और इन कोटिंग्स को हम छोटा बड़ा कर सकते हैं। ये सबसे वर्सेटाइल इम्पलांट है दुनिया का। और इसके अंदर एक हिंज है यहाँ पे, और ये हिंज जो है इससे ये इम्पलांट इजीली मोड़ा जा सकता है, अंडरवेयर में रखा जा सकता है, पर जैसे ही अंडरवेयर हटाया जाएगा तो एकदम से वापस रिक्वाइल होके ये जो पीनिस है वो वापस खड़ा हो सकता है, है ना। तो इसकी वजह से काफ़ी बार इसको लोग जो है ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं मानते, सोचते हैं इसके अंदर बहुत ज़्यादा छुपाने में दिक्कतें होंगी, जबकि प्रैक्टिकली होती नहीं है, क्योंकि ये जो इम्पलांट है इसको कहीं भी मोड़ा जा सकता है। आप राइट लेफ्ट सेंटर ऊपर नीचे कहीं भी इसको मोड़ सकते हैं, बट फिर भी एक धारणा रहती है कि सर कैसे छुपाएंगे। तो इसी प्रॉब्लम को सॉल्यूशन निकालने के लिए इस तरह के इम्पलांट बनाए गए। जैसे कि हम देख रहे हैं कि ये भी एक इम्पलांट है जो कि बिल्कुल इंडियन penile implant जैसा दिखता है, और इसमें भी सिलिकॉन ही है बेसिकली, लेकिन इसके अंदर आप एक तार को देख पा रहे हैं, एक सिल्वर वायर है। तो यानी जब मैं इस इम्पलांट को मोड़ता हूँ तो फिर ये वापस आगे रिक्वायर नहीं होता, यानी ये यहीं बेंट रहता है, है ना। और इस तरह के चार मेजर implants हैं जो हमारे भारत में अवेलेबल हैं। तो मैं इन सभी implants के बारे में आज बात करने वाला हूं। तो हम क्या करेंगे कि इन implants को सबसे पहले तो मोड़ के देखेंगे, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट है कि ये इनको डाला इसलिए जा रहा है क्योंकि हम इनको मोड़ के रखना चाहते हैं। तो ये मैंने implants आपके सामने मोड़ के दिखाए हैं। तो ये आप देख पा रहे हैं कि ये सभी इम्पलांट अलग अलग तरह से मुड़ रहे हैं, ये सब एक जैसे नहीं मुड़ रहे हैं। और ये व्हाइट वाले implants थोड़े कम मुड़ रहे हैं, ये जो क्लियर implants हैं या जो ट्रांसपेरेंट implants हैं ज़्यादा मुड़ रहे हैं, ना। तो ये जो इम्पलांट आप देख रहे हैं ये बॉस्टन साइंटिफिक का tactra implant है, ये rigicon implant है, rigi 10 और ये है Z S I implant Z S I hundred और ये है ट्यूब इम्प्लांट, है ना। अब एक एक करके इन implants के बारे में बात करते हैं। अगर हम आ, समझें तो implants जो हैं जो मुड़ने वाले हैं इनके अंदर कहीं ना कहीं एक वायर होती है और ये वायर अलग अलग मटेरियल की होती है। जैसे कि इसके अंदर सिल्वर वायर है, ऐसे ही ट्यूब इम्प्लांट जो है ZSI के साथ वाला, इसके अंदर भी सिल्वर वायर है। अब हमारे पास rigicon इम्प्लांट है जिसके अंदर एक स्टेनलेस स्टील वायर होती है और हमारे पास tactra इम्प्लांट है जिसके अंदर निटिनॉल वायर होती है। निटिनॉल वायर वाला ये अकेला एक इम्प्लांट है। अब दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं Z S I hundred implant की। ये जो इम्प्लांट है इसके अंदर दोनों तरफ से मॉडिफिकेशन की कैपेबिलिटी, यानी कि आगे से भी इसको छोटा किया जा सकता है, पीछे से भी छोटा किया जा सकता है और बीचों बीच ये छोटा सा वायर आता है। इसके अंदर अच्छी बात ये हो जाती है कि इसको मोड़ सकते हैं पर ये इम्प्लांट आगे से बेंड नहीं होता, तो ये टेढ़ा मेढ़ा पीनिस उसमें नहीं होता है। ओवरऑल अगर हम बात करें काफ़ी अच्छा वेट ले सकता है, जैसे कि हम देख रहे हैं मैं इसमें काफ़ी जोर लगा रहा हूँ फिर भी ये इम्प्लांट मुड़ता नहीं है। इसके बाद हम देखते हैं इस ट्यूब इम्प्लांट को। जिस ऑर्डर में ये मैं इम्प्लांट दिखा रहा हूँ उसी ऑर्डर में इनकी कॉस्ट भी है, है ना? और जैसे कि हम देख रहे हैं ये भी अच्छा काफ़ी अच्छी रिलेटेड दे रहा है, लेकिन इसमें मोड़ रहे हैं तो आगे भी मोड़ सकते हैं, यानी इस तरह से पीनिस का आगे का हिस्सा भी मोड़ा जा सकता है। काफ़ी आगे तक इसका तार है, इसमें सिर्फ पीछे से ही कट कर सकते हैं इसको मॉडिफाई करने के लिए। आगे से कट करने का इस इम्प्लांट में और किसी इम्प्लांट में ऑप्शन नहीं है ZSI 100 की तरह। इसके अलावा इसके अंदर जो खासियत है ये अर्जेंटीना का इम्प्लांट है, ZSI 100 जो है स्विट्जरलैंड का इम्प्लांट था, तो ये भी एक बहुत अच्छी कंपनी बनाती है प्रोमेडॉन के नाम से, और ये रिसेंटली ही india में लॉन्च किया गया था। इसके बाद ये इम्प्लांट है हमारे पास जिसका नाम है rigicon, यानी ये rigi 10 मॉडल है। इसको हम देख रहे हैं ये मोड़ने में अच्छा है, मुड़ता अच्छा है, लेकिन अगेन इसके अंदर वायर आगे तक है और इसमें भी आगे से मॉडिफाई करने का स्पेस नहीं है, पीछे से कट करके ही इसको मॉडिफाई किया जा सकता है। उसी हिसाब से लेंथ को देखा जाता है। और इसके अंदर अलग अलग वेट के implants होते हैं जैसे कि बाकी सब में भी हैं, और उसके अनुसार फिर हम इम्प्लांट को डालते हैं। और लास्ट में मैं आपसे बात करूंगा बॉस्टन tactra की। अगेन ये एक बहुत ही अच्छा इम्प्लांट था, यूएसए के अंदर बनाया गया है इसको, और इसको मोड़े तो थोड़ा सा इसमें रिक्वायर ज़्यादा रहता है। अगर हम इसकी कैपेबिलिटी देखें तो वो भी काफ़ी अच्छी है। और जैसे कि हम जानते हैं कि इसमें एक बड़ा कन्वीनियंट सिस्टम मार्किंग का है, यानी कि जब सर्जन को कट करना हो तो उसको नापने की जरूरत नहीं पड़ती, यहाँ पे मार्क्स होते हैं तो उस हिसाब से कट करके इसको एडजस्ट किया जा सकता है। अगेन इसमें आगे से मोड़ने की कैपेबिलिटी नहीं है, लेकिन इसमें लिंग मुड़ा रह सकता है क्योंकि तार इसका आगे तक है, तो इसके हिसाब से इसमें कुछ लिमिटेशंस रहते हैं जो बाकी और implants में भी हमने देखे। आमतौर पे दोस्तों जब ये implants पे प्रेशर लगता है इंटरकोर्स के समय इस तरह से, तो 1.5 केजी तक का वेट इनको लेना पॉसिबल होना चाहिए ताकि पेनिट्रेटिव सेक्सुअल एक्टिविटी हो पाए। और ये सारे implants जो मैंने आपको दिखाए including the Indian penile implant, इन सब में कैपेबिलिटी है कि ये इतना लोड ले सकते हैं। दोस्तों अब इंपॉर्टेंट बात आती है इन implants की वारंटी के बारे में, क्योंकि सभी implants अलग-अलग तरह की वारंटी देते हैं और इसके लिए एक चार्ट मैं आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूं। इसमें इन सभी implants की जो अवेलेबल वारंटी है india में वो मेंशन्ड है।
ये जो वारंटी है ये बेसिकली कंपनी द्वारा ऑफिशियली दी गई है, इसमें डॉक्टर्स के द्वारा दी गई कोई वारंटी या गारंटी नाम की कोई चीज़ नहीं है और ये एग्जिस्ट भी नहीं करती है, है ना। जो इम्प्लांट की वारंटी या गारंटी आती है वो बेसिकली कंपनी की तरफ से ही आती है। तो दोस्तों, अब आपने इस वीडियो में देखा सभी तरह के इम्प्लांट्स को जो लीगली india में अवेलेबल हैं, malleable implants, और ये काफ़ी चीज़ों पर डिपेंड करता है कि आपका जो इम्प्लांट है वो आपको बेस्ट कौन सा लगता है, और वो डिपेंड करता है आपके बजट पे, आपको क्या फीचर्स उसमें चाहिए। अगर आपको किसी पर्टिकुलर कंपनी के इम्प्लांट के बारे में आ, कुछ ज़्यादा जानकारी है तो हो सकता है कि आप उसकी तरफ बायस हो तो आपको वो चीज़ बेहतर लगे। बट ये जो ओवरऑल चार्ट्स मैंने आपको दिखाए, जो ओवरऑल आज आपके सामने इनको प्रस्तुत किया है, इससे आप देख के समझ के फिर ही अपना बेस्ट इम्प्लांट चूज करिए। जो भी आपको डॉक्टर मिलेंगे इम्प्लांट्स जो करते होंगे, यूजुअली उनके पास सभी मॉडल्स अवेलेबल होंगे, वो आपसे डिस्कस करेंगे कि इसमें से कौन सा इम्प्लांट बेहतर है, इसके क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है, और फिर अच्छे से उनको समझ के और सभी फैक्टर्स को कंसिडर करते हुए ही आप इसका डिसीजन ज़रूर लीजिएगा। जैसे कि आप जानते हैं कि जिन भी इम्प्लांट में वायर्स हैं उन सब के अंदर एक रिस्क है कि वायर ख़राब हो सकते हैं आगे चल के, और उस मामले में जो इंडियन penile implant है उसकी लाइफ उस हिसाब से बहुत ज़्यादा है क्योंकि इसमें ऐसे मैकेनिकल पार्ट्स नहीं है। तो आशा करता हूँ कि ये वीडियो जो है जिसमें हमने आज क्लियर किया है इम्प्लांट्स की कंपैरिजन्स को, इससे आपको फ़ायदा होगा। आप अपना इम्प्लांट जो चुन रहे हैं उसमें आपको लाभ होगा, और कुछ भी आपको और क्वेश्चंस लगते हैं इससे संबंधित तो हमें आप ईमेल कर सकते हैं, ना? या फिर कुछ अगर बहुत जेनरिक क्वेश्चंस हैं तो कमेंट सेक्शन में भी डाल सकते हैं। अगर वो सबके लाभदायक होंगे तो उनका हम जवाब देने की कोशिश ज़रूर करेंगे। नमस्कार।